जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। भाई भारत और बांग्लादेश के बीच में जो टेस्ट मैच चल रहा है उसका दूसरा दिन खत्म हो चुका है। दूसरे दिन का खेल खत्म होने तक भारत ने अच्छी खासी लीड हासिल कर ली है, लेकिन उसके बावजूद भारत ऑल आउट हो चुका है। भारत ऑल आउट होने के साथ साथ बांग्लादेश की जो दूसरी इनिंग है वो भी शुरुआत हो चुकी है और उन्होंने 7 रन बना लिए हैं बिना कोई विकेट खोए। यहाँ पर अगर हम लोग स्कोर कार्ड की बात करें तो भाई स्कोर कार्ड जो है काफ़ी मज़ेदार रहा है इंडिया का। बांग्लादेश की टीम 227 रनों के ऊपर ऑल आउट हो गई थी। इसके बाद जब भारत बल्लेबाजी करने उतरा तो पुजारा और कोहली से काफ़ी उम्मीदें थी, लेकिन एक बार फिर से KL Rahul के आउट होने के बाद में ये दोनों भी जल्दी जल्दी चलने चले गए। हालांकि Shubman Gill भी कोई खास कर नहीं पाया। मतलब आप देख सकते हैं यहाँ पर राहुल ने 10 रन बनाए, Shubman Gill ने 20 रन बनाए, पुजारा ने 24 बनाए, कोहली ने भी 24 रन बनाए। लेकिन यहाँ पर सबसे ट्विस्ट आया जब ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर बल्लेबाजी करने उतरे। इन दोनों ने ही काफ़ी अच्छी बल्लेबाजी करी, जहाँ पर ऋषभ पंत 93 पे आउट हुए, 93 पे आउट हुए और छठवीं बार ये 90s में आउट हुआ है बंदा, तो आप समझ सकते हो कितना बुरा दर्द हो रहा होगा। श्रेयस अय्यर भी यहाँ पर सेंचुरी से चूके हैं, यही मानूंगा मैं। 87 रनों पर यह भी आउट हुए, लेकिन इन दोनों के आउट होने के बाद टीम इंडिया जल्दी जल्दी वापस पवेलियन में चली गई और 314 रनों के ऊपर ये लोग भी ऑल आउट हो गए। अगर हम लोग बात करें कि भाई इन लोगों ने क्या बेहतरीन पार्टनरशिप करी, तो आपको इस बात से ही समझना पड़ेगा कि इन दोनों के बीच में करीब करीब 160 रनों की पार्टनरशिप हुई थी श्रेयस अय्यर और ऋषभ पंत के बीच में। लेकिन यहाँ पर इस मैच के बाद में एक बार फिर से सवाल उठने लगा है कि भाई KL Rahul को आखिर क्या समझकर टीम इंडिया साथ लेकर चल रही है। KL Rahul जो कि एक विकेट कीपर बैट्समैन के तौर पर जाने जाते हैं, लेकिन विकेट कीपिंग कर रहे हैं ऋषभ पंत और KL Rahul batsman बन नहीं पा रहे हैं। कप्तान के तौर पर वो ज़रूर खेल रहे हैं, लेकिन उनकी कप्तानी के ऊपर भी संशय के बादल मंडरा रहे हैं, क्योंकि कल ही इस प्रकार की खबर निकल कर आई थी कि हार्दिक पांड्या को हो ना हो लेकिन कप्तान बनाया जाएगा लिमिटेड ओवर्स में। तो ऐसे में KL Rahul के ऊपर बहुत से सवाल उठ रहे हैं और संजू सैमसन का जिक्र एक बार दोबारा होने लगा है। वहीं सोशल मीडिया पर लोग मजे ले रहे हैं। दरअसल एक इंस्टेंस हुआ था जिसमें कि virat kohli रन आउट होते होते बचे थे और पंत उसमें शामिल थे, और उसके बाद कोहली ने जो एग्रेशन दिखाया था बस उसी के बार बार लोग जिक्र कर रहे हैं। हम चलते हैं ट्विटर की तरफ और देखने की कोशिश करते हैं कि ट्विटर पर पब्लिक क्या कुछ रिएक्शन दे रही है, क्योंकि पहले दिन का जो खेल खत्म हुआ है उसमें, दूसरे दिन का जो खेल खत्म हुआ है उसमें काफ़ी मज़ेदार वाक्य हुए हैं, जिसको कि लेकर पब्लिक इस समय सोशल मीडिया पर बिल्कुल मज़े लेने के मूड में ही बैठी हुई है। ट्विटर की तरफ देखें तो आप यहीं देख सकते हैं, equality, KL enjoying in team as he is captain despite zero performance. यहाँ पर देखिए ऐसे नाच रहे हैं। Kuldeep watching the match from dressing room even though man of the match in first match. और KL Rahul की मतलब संजू सैमसन की तो हम लोग यहाँ बात ही नहीं कर सकते। If Virat Kohli was there in IPL 2023 auction, what do you all think his price would go? 20 crore से ऊपर जाता भाई, 20 करोड़ से ऊपर। जिस तरह का ऑक्शन आज का गया है ना, सैम करन और वो ग्रीन जो था उसने तो भाई हल्ले ही मचा दिया है आज। जस्टिन क्या हुआ है, Hardik Pandya set to be promoted, तो कल की न्यूज़ है। It wasn't It wasn't KL Rahul, but Virat Kohli was the man who guided Team India in the huddle of second test against Bangladesh. Forever captain. Obvious ही बात है, अब virat kohli के होते हुए दूसरा कोई क्या ही करेगा। जेमी ने लिखा है यहाँ पर, Rishabh Pant test score in Asia 92, 92, 91, 58, 101, 96, 39, 50, 46 and 93. Outside of Asia his average 38 with 400s, 450s. Whatever you say about his white ball game, the guy is on another level in test matches. Match winner elite. बिल्कुल टेस्ट मैचेस में ऋषभ पंत एक अलग ही लेवल का खिलाड़ी हो जाता है, लेकिन लिमिटेड ओवर में पता नहीं कहाँ गुम हो जाती है सब चीज़ें। Kuldeep Yadav, why always me, किस्मत की हवा कभी नरम कभी गरम। <laughs> ये पहले दिन का स्कोर जहाँ पर एंड हुआ है वहाँ की बात हो रही है। Everyone busy with IPL auction and their team India got all out for 314. Looks like even the players were excited to watch the auction. मैं ये सोच रहा हूँ कि अगर ऋषभ पंत और श्रेयस अय्यर ने अच्छी पारी नहीं खेली होती तो ये लोग कहाँ बैठे होते, किस गड्ढे में जाकर बैठे होते। Rishabh Pant and getting out in 90s still remain constant. He has been dismissed for the sixth time between 90 to 99. That six and half century for Rishabh Pant, he looks so good today. और ये था वो मोमेंट जिसमें कि virat kohli ने जो लुक दिया था, the moment when Pant's heart slipped into his pants. क्या I am running out of words, never seen such biasness for any player in international cricket. He will also open versus Australia in next series. Rahul के ऊपर तो बहुत सारे सवाल उठ रहे हैं भैया, बहुत सवाल उठ रहे हैं। ये क्या है? KL Rahul stayed on ground whole 90 overs today with injured thumb. That's the dedication towards the game. Injured thumb भैया, वो अगर अब फील्ड पे भी नहीं रहेगा ना, परफॉर्म वैसे ही नहीं कर रहा है, फील्ड पे भी नहीं रहेगा, तो वो खिलाने का उसको फिर कारण ही क्या बचेगा, मुझे तो ये समझ में नहीं आ रहा। 65% short balls versus Shreyas Iyer and he looked comfortable to pull them. It's been a great innings by Iyer. ये क्या है भैया? 100 man 106 for Rishabh Pant, this guy is crazy. 6 hitting from both the ends, बढ़िया छक्के पड़े हैं लेकिन तो इस तरीके से पब्लिक जो है रिएक्ट कर रही है। लेकिन यहाँ पर समझने वाली बात यह है कि टीम इंडिया ने जिस तरह का प्रदर्शन किया है उसको देखते हुए सवाल भी उठाए जा सकते हैं, लेकिन ऐसी सिचुएशन में ही पंत और अय्यर जैसे खिलाड़ियों के पास भी मौका होता है कि वो आकर अपनी जगह को और ज़्यादा पक्का कर सके। अब देखना होगा तीसरे दिन के खेल में क्या कुछ नयापन आता है। मेरे स्टूडियो फिलहाल उतना ही। जय हिंद, जय भारत।